नमस्कार दोस्तों, VLE Society में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज इस video में बात करेंगे कि आप अपने CSC सेंटर के माध्यम से यानी कि डिजिटल सेवा पोर्टल का प्रयोग करके कैसे आय जात निवास वगैरह का फॉर्म बना सकते हो और कैसे राशन कार्ड के लिए अप्लाई करना, वो मैंने कल के video में बताया था। लिंक मिल जाएगा video डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके देख सकते हो। लेकिन आज इस video में बताऊंगा कि कैसे आप CSC सेंटर के माध्यम से आय प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई करेंगे और ये वाला जो aay praman patra वगैरह को अप्लाई करने के लिए ई डिस्ट्रिक्ट का id पासवर्ड है वो कैसे मिलेगा, उसके ऊपर मैंने एक डिटेल से आर्टिकल लिख दिया है यूपी CSC सेंटर जनसेवा केंद्र रजिस्ट्रेशन वाला, जिसके भीतर आप जाके देख सकते हो कि आपके डिस्ट्रिक्ट में CSC के माध्यम से ई डिस्ट्रिक्ट वाला काम हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर हो रहा है तो वहाँ पे आपको id पासवर्ड कैसे मिलेगा उसके बारे में। लेकिन अभी मैं इससे पहले बता देता हूँ कि आपको आय प्रमाण पत्र बनाने के लिए कैसे अप्लाई करना है और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, किस तरीके से कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है ताकि आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो। तो इसके लिए मैंने एक डिटेल आर्टिकल भी लिख दिया है VLE Society की वेबसाइट पर CSC income caste domicile certificate apply process का, जहाँ से जाके आप ए टू जेड प्रोसेस समझ सकते हो। और बाकी मैं यहाँ पे भी आपको बताए दे रहा हूँ कि आय प्रमाण पत्र को कैसे अप्लाई करना है और कैसे में कौन से डॉक्यूमेंट इसके भीतर लगने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको एक आय प्रमाण पत्र बनाने के लिए अपने स्टेट की जो भी डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट है वहाँ पे आ जाना होता है। जैसे मैं उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूँ तो यूपी डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पे आ जाते हैं और यहाँ पे आने के बाद देखो यहाँ पे आपको जो है CSC ई डिस्ट्रिक्ट यूज़र का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर लेना। और उसके बाद यूज़र नेम पासवर्ड जो भी आपको CSC ई डिस्ट्रिक्ट पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद मिला हुआ है वो id पासवर्ड डाल के यहाँ पे लॉगिन करोगे। अगर ये id पासवर्ड नहीं मिला है तो आप इस लिंक पर जाके चेक कर लेना। अगर आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम इसमें है तो अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर की भी मदद लेके आप इसको प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का पोर्टल आपके सामने दिखेगा। तो अभी आपको यहाँ पे जैसे कि मैंने बताया था राशन कार्ड के लिए अप्लाई करने के लिए आपको income certificate ज़रूरी होता है। तो ऐसे में अगर आप कोई राशन कार्ड भी अप्लाई करना चाहते हैं तो उस कैंडिडेट का भी आय प्रमाण पत्र बना सकते हो। और आय जात निवास बनाने का एक ही प्रोसेसर है, तो मैं आपको सबसे पहले आय का बता देता हूँ कि कैसे अप्लाई करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आय प्रमाण पत्र के लिए जब भी आप क्लिक करोगे तो आपको देखो यहाँ पे नगरीय और ग्रामीण दो का ऑप्शन मिलेगा। तो ज़्यादातर जो गाँव हैं उनके नाम यहाँ पे ग्रामीण वाले में नहीं आते हैं, तो इसलिए आप सिंपली से नगरीय वाले पे शिफ्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जिसका भी आपको ये जो आय प्रमाण पत्र है बनाना है उसका नाम डाल देना है। नाम डालने के बाद उसके अगर महिला है तो उसके पति का नाम यहाँ पे टिक कर लेना और ये डाल देना, ठीक है। फिर जो भी कैंडिडेट है उसकी माता का नाम और फिर उसका जो भी एड्रेस है वो यहाँ पे डालना है। एड्रेस में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि पोस्ट वगैरह नहीं लिखा जाता है इसमें। एक बार किसी का अगर उस एड्रेस का बना हुआ निवास प्रमाण पत्र है तो उसी लैंग्वेज में लिखिएगा या उसी लैंग्वेज में ही आप उसको भरने की कोशिश करिएगा, अदरवाइज़ आपका रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप फिर उसका जो भी तहसील लगता है वो लगा लीजिएगा, फिर उपरोक्त पे टिक कर देंगे तो आपका जो भी ऊपर आपने एड्रेस सेलेक्ट किया है वो सेम इसमें लिख के आ जाएगा, ठीक है। तो यानी कि स्थायी और परमानेंट जो भी है एक ही हो जाएगा। फिर व्यवसाय, वो आदमी क्या करता है जिसका भी आप जो है आय बनाने जा रहे हो, तो देखो उदाहरण के लिए सिलाई करता है, कढ़ाई करता है, मजदूरी, कृषि क्या करता है। तो जैसे यहाँ पे ज़्यादातर नॉर्मली कृषि ही लग देता है। और कृषि लिखने के बाद आपको क्या करना होता है, परिवार के सदस्यों की कुल संख्या कितनी है। तो जैसे मान लेते हैं कोई आप, आपके पास आय प्रमाण पत्र बनवाने आया है तो उसके यहाँ दो ही लोग रहते हैं, तो यहाँ पे सिंपली से आप दो लोग लिख दोगे, ठीक है। अब दो लिखोगे तो उनके यहाँ पे नाम डालने पड़ेंगे। तो जैसे एग्जाम्पल वन और एग्जाम्पल टू, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है उनके नाम डाल देना और इस तरीके से जब आप नाम डालोगे तो उनका व्यवसाय भी लिखना पड़ेगा कि ये क्या काम करते हैं। तो जैसे कि ऊपर वाले का हमने लिखा था कृषि करते हैं, तो यहाँ पे आप लिख देना कि ये जो है कृषि करते हैं, और दूसरा वाला नॉर्मली कुछ नहीं करता होगा तो उसको बेरोज़गार लिख देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये लिख देना। और इनकम अब आपको कितनी इनकी बनवानी है, तो बेसिकली अगर जो है कहीं अनुदान मिलना है तो वहाँ पे छियालीस हज़ार से कम ही लिखी जाती है। बाकी ये इनकम आपका लेखपाल लिखता है तो आप जितनी भी चाहो यहाँ से लिख देते हो, जो भी आपका आवेदक लिख के दे रहा है। और उसके बाद यहाँ पे अन्य स्रोतों से आय का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। तो अगर खेती वगैरह है, उसकी मजदूरी वगैरह करता है तो वो लिख सकते हो, अदरवाइज़ अन्य स्रोतों से आय में भी थोड़ा बहुत लिख दोगे इस तरीके से, तो ये कॉलम आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। ये कंप्लीट होने के बाद देखो यहाँ पे क्या है, अब आपको आधार नंबर उसका डालने का ऑप्शन आएगा। हालांकि मैंडेटरी नहीं है, आप डालना चाहो तो डाल सकते हो, ना डालना चाहो ना डालो, ठीक है। प्रमाण पत्र बनवाने का कारण पूछेगा, तो यहाँ पे स्कूल में लगना है तो शिक्षण कार्य हेतु, छात्रवृत्ति में लगना है तो वो लगा देना। अब कहीं पे पेंशन के लिए लगना है, शादी अनुदान के लिए लगना है तो यहाँ पे अन्य वाला ऑप्शन टिक कर लेना। और अन्य सेलेक्ट करने के बाद देखो यहाँ पे पूछेगा कारण क्या है, तो यहाँ पे लिख सकते हो जैसे कि शादी अनुदान हेतु या जिस काम के लिए भी आवेदक लिख के दे रहा है वो आप लिख दोगे। अगर नहीं कुछ लिखा हुआ है तो आवश्यक कार्य हेतु, इस तरीके से आप यहाँ पे लिख दोगे, वो वहाँ पे ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पे संलग्नक शीर्षक क्या क्या चीज़ें हैं, तो यहाँ पे देखो फ़ोटो आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो ये सबसे पहले आपको फ़ोटो लगानी है, इसमें क्या क्या चीज़ें लगानी होती हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सिंपली से आपको देखो आवेदक का फ़ोटो लगाना होता है, एक स्वप्रमाणित घोषणा पत्र लगाना होता है कि जो भी मैं घोषणा कर रहा हूँ नाम पता अपना वो सही है। तो उसके लिए मैंने देखो यहाँ पे घोषणा पत्र का जो फॉर्मेट है वो यहाँ पे दे दिया है, तो ये भी डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे देखो आ, मैंने आपको download CV resume template format, उसी पे आपको ये जो आय प्रमाण पत्र का फॉर्म है वो आपको दे दिया है, प्लस ये घोषणा पत्र वाला दे दिया है, तो जहाँ से कस्टमर से आपको पहले से भरवा के ले लेना है, ठीक है। और फिर राशन कार्ड अगर है उस या बिजली बिल है उसकी कॉपी ले सकते हो, अदरवाइज़ अगर कोई सरकारी नौकरी है तो उसको वेतन पर्ची लोगे, अदरवाइज़ उसका आधार कार्ड ले लेना, स्वप्रमाणित घोषणा पत्र ले लेना, फोटो, इतनी चीज़ें ही ज़रूरी हैं इसमें, ठीक है। और ये इतना काम करने के बाद अब आपको यहाँ पे फ़ोटो अपलोड का ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ से सिंपली से क्या अपलोड कर रहे हो, फोटो अपलोड कर रहे हो, स्वप्रमाणित घोषणा पत्र कर रहे हो, राशन कार्ड कर रहे हो, वेतन पर्ची या अन्य कर रहे हो, तो वो आपको सेलेक्ट करने पड़ेगा। तो अभी मुझे फ़ोटो अपलोड करना है तो फ़ोटो पे क्लिक करके आपको फ़ोटो सेलेक्ट कर लेनी है और फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद आपको अपलोड पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जब आप फोटो अपलोड करोगे तो नीचे देखो ये फोटो का आपको टिक होने के लिए आ जाएगा, तो इस पर टिक नहीं करना है, अगर आप टिक कर दोगे तो ये हट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऐसे देख लेना है। अब देखो क्या है कि फ़ोटो के बाद स्वप्रमाणित घोषणा पत्र का ऑप्शन है, तो अभी आप इसको टिक करके उसी तरीके से यहाँ पे चूज़ करके अपलोड कर दोगे, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि घोषणा पत्र अभी मेरे में स्कैन नहीं पड़ा है तो मैं नहीं कर रहा हूँ। इसके बाद फिर क्या है, आपको अगर आधार कार्ड लगाना है, आधार कार्ड का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो यहाँ पे अन्य पे क्लिक कर देना है और अन्य पे क्लिक करने के बाद देखो यहाँ से आपको लिख लेना है आधार कार्ड, ठीक है।
यह आधार कार्ड लिखने के बाद अब आपको यहाँ पे देखो आधार कार्ड दिख जाएगा, आपने जो भी स्कैन किया है तो आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेना और आधार कार्ड सेलेक्ट करने के बाद अपलोड पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही उसका साइज़ हंड्रेड के बी से कम होगा तो यहाँ पे देखो आधार और फोटो अटैच, और इसी प्रकार से आपको स्वप्रमाणित घोषणा पत्र जो मैंने दिया है इसको भर के साइन करके अपलोड कर देना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद आपको यहाँ पे देखो कैप्चा कोड दिखाई पड़ेगा, तो यहाँ पे ये कैप्चा कोड डाल के आपको दर्ज करें पे क्लिक कर देना है और दर्ज करें पे क्लिक करोगे तो आपका जो भी फॉर्म है वो इस तरीके से खुल के आ जाएगा, जिस पे आपको एक बार फिर से मिलान कर लेना है कि जो भी चीज़ें लिखी हुई हैं और अगर सारी चीज़ें सही हैं तो नीचे देखो आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, आवेदन संशोधित करें, वापस और दर्ज करें, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अगर इसमें कुछ करेक्शन करना है तो आवेदन संशोधित करें पे क्लिक करोगे और आपके सामने वही वाला करेक्शन वाला पेज खुल के आ जाएगा, जिस भी सुधार करना है कर लेना। अदरवाइज़ यहाँ पे देखो वापस का ऑप्शन दिया है, इस पर क्लिक करोगे फिर से वही फॉर्म खुल जाएगा, ठीक है। अब अगर इसको सेंड करना है यानी कि तहसीलदार के पास या लेखपाल के पास भेजना है तो यहाँ पे दर्ज करे पे क्लिक करना है। अदरवाइज दूसरा फॉर्म फीड करना है और एक साथ में सेंड करना है तो यहाँ पे वापस करें पे क्लिक कर देना है और वापस करें पे जाओगे तो कुछ इस तरीका पेज खुल के आ जाएगा। मान लीजिए उसने आय जात निवास तीनों डाला है तो आपने जैसे आय प्रमाण पत्र फीड किया है वैसे ही आप उसका जात प्रमाण पत्र भी फीड कर दोगे और जब जात प्रमाण पत्र वगैरह फीड करके जाओगे, जितने भी फॉर्म आपने फीड किए हैं वो देखना है तो जाना है पेंडिंग वाले में और पेंडिंग में देखो आपको इनकम वाला ऑप्शन जो दिखेगा तो यहाँ पे देखो जो जो फॉर्म आपने फीड किए हैं वो दिख जाएंगे, डोमिसाइल के कौन कौन से पड़े हैं वो सारे फॉर्म दिख जाएंगे। तो अभी आपको जो भी फॉर्म सेंड करना है उस पर क्लिक करना है और उस पर क्लिक करने के बाद आपको वही फॉर्म फिर से दिख जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे इस फॉर्म को भेजने के लिए क्या करना है, आपको दर्ज करे पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और दर्ज करे पे क्लिक करोगे तो आपको ये जो है सीएससी का जो भी पेमेंट पेज होता है वैलेट से पेमेंट करने वाला, वहाँ पे ले जाएगा, जहाँ पे आपको अपना पासवर्ड डाल देना है लॉगिन वाला, और लॉगिन वाला करने के बाद वैलिडेट पे क्लिक कर देना है। वैलिडेट पे क्लिक करने के बाद आपको वैलेट पिन डाल देना है, जिससे आप अपना वैलेट से पैसा काटते हैं कहीं भी ट्रांजेक्शन करते समय, तो वो वाला पासवर्ड यहाँ पे डाल देना है। और ये डालने के बाद आपको पे पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा और पेमेंट सक्सेसफुल के बाद प्रोसीड टू अप्रूवल अथॉरिटी इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पावती रसीद खुल के आ जाएगी। ये रसीद का आप प्रिंट आउट भी दे सकते हैं कस्टमर को, या फिर क्या कर सकते हैं, जो मैंने ये फॉर्म दिया है आपको इसी के नीचे आप यहाँ पे इसका नाम और पिता का नाम और उसके बाद ये जो एप्लीकेशन नंबर है ये नोट करके दे देंगे, डेट इतनी चीज़ डाल के दे देंगे तो दोबारा से जब कस्टमर आपके पास निकलवाने आएगा तो ये वाला नंबर कॉपी करके आपको जो है जो आपका स्टेटस वाला है पेज, जहाँ से भी आपका ये लॉगिन होता है डिस्ट्रिक्ट वाला, वहाँ पे जाके आप देखो स्टेटस में जाओगे और स्टेटस में जाके इसको एप्लीकेशन नंबर डालोगे तो पता चल जाएगा वो बना है या नहीं बना है। तो जैसे आप फीड करते हो तो तहसीलदार या एसडीएम के पास जाता है और उसके बाद फिर लेखपाल के पास, तो वो जो अप्लाई करेंगे तो दोबारा से तहसीलदार और फिर आपके पास, इस तरीके से ये आपके पास आ जाता है, ठीक है। तो आपने एक साथ में कितने सारे फॉर्म बनाए हैं उनकी डिटेल अगर देखनी है तो एम आई एस रिपोर्ट पे जाके M I S of submitted application इस पर क्लिक कर देना है और जैसे सबमिट करोगे तो आपको एक पूरी रिपोर्ट दिख जाएगी आपने कितने क्या बनाए हैं, ठीक है। इस पर क्लिक करोगे तो आपको सबका नाम और उनका एप्लीकेशन नंबर वगैरह दिख जाएगा। तो किसी का भी आपको चेक करना है कि बन गया नहीं बन गया है तो यहाँ पे उसका एप्लीकेशन नंबर कॉपी कर लेना और कॉपी करने के बाद जब जाओगे एप्लीकेशन स्टेटस देखें, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करोगे और एप्लीकेशन स्टेटस में आप डाल के उसका नंबर दर्ज करने पे क्लिक करोगे तो आपको दिख जाएगा स्वीकृत हुआ है, बन गया है, नहीं बना है, आपने दे दिया है प्रिंट करके, नहीं दिया है। और अगर उसका आपको निकाल के देना है तो यहाँ पे प्रमाण पत्र सत्यापित करने पे क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो उसका बना हुआ फॉर्म आपके सामने दिख जाएगा। यहाँ पे सिंपली से आपको नीचे प्रिंट वाला जो बटन दिया रहेगा, प्रिंट पे क्लिक करके उसको प्रिंट आउट निकाल के दे देना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको प्रिंट आउट जब देना है तो देखो एक जहाँ पे आपका नाम लिखा होगा वहाँ पे क्या करना है, आपको अपनी एक मोहर लगानी है, ठीक है। तो अगर आपके पास इसकी स्टैंप नहीं है तो मैं यहाँ पे एक लिंक दे दे रहा हूँ जहाँ से जाके आप सीएससी जनसेवा केंद्र वाली अपनी एक मोहर ऑर्डर कर सकते हो, या अपना कहीं भी लोकल कोई मोहर बनाता है उससे बनवा लोगे। तो इस तरीके का मोहर आपका लगा होना चाहिए। आपका जब भी कोई सीएससी का डिस्ट्रिक्ट वाला फॉर्म बनाते हो, आजाद निवास वाला, उसमें मोहर लगा के उसको दे सकते हो। बस इतना सा काम है, ठीक है। हालांकि एक जगह और इसका आप देख सकते हो कि कितने फॉर्म बन गए हैं जो आप अपने अप्लाई किया है। तो यहाँ पर जाना है आपको इनबॉक्स में और इनकम कास्ट डोमिसाइल जिसको भी निकालना है उस पर जाओगे तो आप सो पे क्लिक करोगे तो वो आपको दिख जाएंगे कितने फॉर्म आपके बन गए हैं और उनमें से जो भी ग्रीन वाले हैं, रेड वाले हैं, वो आपके रिजेक्ट हो गए हैं, ठीक है। तो जैसे कि रेड वाले का एक मैं स्टेटस चेक करके बताऊं तो आप देखोगे यहाँ पे किस वजह से रिजेक्ट हुआ है। तो यहाँ पे जैसे मैंने इसको दर्ज किया तो लिखा है आवेदन अस्वीकृत, जांच रिपोर्ट हस्तांतरित। किस लिए रिजेक्ट हुआ है इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखो लिखा होगा तस्दीक नहीं हुआ, ठीक है। का मतलब ये होगा कि इनको जानकारी नहीं होगी या जो भी एड्रेस है वहाँ पे नहीं मिले, ऐसा कुछ रहा होगा, लेखपाल ने ये रिमार्क किया है। तो इस तरीके से आप ये भी प्रिंट आउट देना है कस्टमर को ताकि उसको पता चल जाए कि किस वजह से रिजेक्ट हुआ है, या लेखपाल के पास वो मिलने जाएगा तो वो लेखपाल उसको बता देगा कि हमने किस वजह से आपका फॉर्म रिजेक्ट किया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप सीएससी के माध्यम से आय जात निवास वगैरह बनाने का काम कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये सारा आपको प्रोसेस समझ में आ गया होगा। कुछ भी कंफ्यूजन है तो video के नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। video डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जाके आप ये जो स्वप्रमाणित घोषणा पत्र है और आय प्रमाण पत्र का जो फॉर्म है वो भी डाउनलोड कर लीजिएगा। आशा करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको हेल्पफुल रहेंगी। अगर video अच्छा लगा तो video को लाइक करने के साथ सभी दोस्तों में जरूर पहुँचाइएगा। मिलते हैं ऐसे किसी नए video में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।